बाईस साल की उम्र में तीन बच्चे पैदा कर दिया।
तब
वाह, बहादुर हो यार। इतना सुंदर मूर्ति बनाता हो यार, जान डाल देते तो कितना अच्छा होता, माँ बोलने लगती। नहीं कर पाओगे उतना।
उतना कहाँ से हो जाएगा।
नहीं होगा। कितने दामों की प्रतिमा है, इसका क्या रेट है?
इसका साढ़े नौ हज़ार रुपये है छः फुट का मूर्ति है।
साढ़े नौ हज़ार। अच्छा ये पेंटिंग जो करते हैं, पेंट आप राजस्थान से लाते हैं या फिर यहीं का पेंट होता है?
ये राजस्थान का पेंट है।
राजस्थान का पेंट है।
हाँ।
माँ सरस्वती के लिए कोई श्लोक जो है जरा सुनाइए।
या कुन्देन्दुतुषारहारधवला या शुभ्रवस्त्रवृता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना।
देखेंगे माँ वीणा वादनी की सुंदर सुंदर प्रतिमा यहाँ रखा गया है। हवा हूँ हवा मैं बसंती हवा हूँ, सुनो बात मेरी अनोखी हवा हूँ, बड़ी बावली हूँ बड़ी मस्त मौला, जिधर चाहती हूँ उधर घूमती हूँ। बसंती हवा, बसंती हवा जैसे चलती है और एक अलग खुशगवार मौसम बन जाता है, लोगों में एक प्रसन्नता छा जाती है। और बसंती हवा का आगाज सबसे पहले जिस पर्व और त्यौहार के साथ होता है वह saraswati puja का उत्सव होता है। वीणा वादनी माँ सरस्वती, जिसकी आराधना, जिनकी पूजा अर्चना बसंत पंचमी के दिन किया जाता है, उसी दिन से बसंत पूर्ण रूप से अपने आबो हवा में समाहित हो जाता है। आज मैं मौजूद हूँ सिवान सदर ब्लॉक के टणवा के समीप। टणवा एक गांव है जो मुख्य मार्ग पर स्थित है। उसके बगल में एक विद्यालय है, विद्यालय के बगल में एक बगीचा है। बगीचे में आप देख सकते हैं इतनी सुंदर सुंदर माँ सरस्वती की प्रतिमा यहाँ जो है बनाया जा रहा है। देखिए बिल्कुल अद्भुत और आकर्षक है, जिसे आप देखेंगे तो देखते रह जाएंगे। मेरे साथ एक कारीगर हैं, देख सकते हैं कितना घुंघराला बाल है। और यहाँ देखिए ये क्या है, बाल है, इतना हेयर स्टाइल कैसे अच्छा लगता है।
बाली है। हाँ।
क्या नाम है तुम्हारा?
गोविंदा।
गोविंदा। देखिए नाम गोविंदा, और वो गोविंदा नहीं ना फिल्म वाला?
ना ना।
कहाँ घर है तुम्हारा?
राजस्थान।
राजस्थान। तो फिल्म में काम वाम करना है कि ऐसा ही बाल और रखे हो, गोविंदा नाम है तो?
नहीं नहीं ऐसी है ऐसे रखे।
ऐसे शादी उदी हो गई है?
हाँ।
कितने बच्चे हैं?
तीन लड़का है।
तीन लड़का है। राजस्थान से कब आए भाई जी यहाँ?
तीन महीने हो गए भैया।
तीन महीना। तो ये सारा सामग्री जो प्रतिमा निर्माण के लिए जो आप लगाते हैं, मिट्टी हुआ और कुछ क्या क्या लगता है इसमें?
इसमें नारियल का जूट लगता है पीओपी लगता है और बाँस उस लगता है।
पीओपी लगता है, बांस उस लगता है।
हाँ।
तो सब यहीं से खरीदते हैं कि राजस्थान से भी कुछ लेके आए थे?
नहीं राजस्थान से साँचा लाता है इसका बनाने वाला। हाँ हाँ बाकी सामान यही हाँ।
सांचा लेके आए थे और अपना तन मन दोनों लेके आए थे। यहाँ किस प्रकार का मिलता है आपको? लोग आते हैं खरीद लेते हैं बढ़िया से, कि सबका हो गया है कि कुछ बाकी भी है प्रतिमा अभी?
अभी बाकी है ना अभी कम से कम बीस पच्चीस बाकी है।
अच्छा, और सबका बयना बाटा हो गया है?
हाँ हाँ चालीस मूर्ति का हो गया है।
चालीस मूर्ति का।
हाँ।
आ, ये कितने दिन तक प्रतिमा टिकाऊ है भाई?
अगर इसको रखा जाए तो कितने दिनों तक रह पाएगी मूर्ति?
ये रखा जाओगे तो बढ़िया से रखोगे घर के अंदर तो कम से कम चार पाँच साल अच्छे से रह जाएगा।
पाँच सालों तक।
हम्म।
कितने कितने दामों की प्रतिमा है, इसका क्या रेट है?
इसका साढ़े नौ हज़ार रुपये है, छः फुट का मूर्ति है।
साढ़े नौ हजार। आइए गोविंदा के साथ हम अंदर चलते हैं और इनके आ, क्या कहेंगे उसको, गोदाम। नाम है गोविंदा और काम भी किसी गोविंदा से कम नहीं है। वह गोविंदा फिल्मों में कलाकारी करते हैं और यह गोविंदा मिट्टी को गढ़ता है और मिट्टी को गढ़ करके इतना सुंदर आकर्षक स्वरूप देता है।
ये सब बुकिंग हो गया है। ये सब बुकिंग लिखा लिखा हुआ है सब बुकिंग।
यह गोविंदा आप देखेंगे तो देखते रह जाएंगे। सिवान मीरगंज मुख्य पथ पे स्थित है यह स्थल। आप सभी जरूर आइए और देखिए गोविंदा की कलाकारी को। छोटे छोटे बच्चे हैं गोविंदा के। गोविंदा का खर्च इसी से चलता है। यह प्रतिमा कितने का है भाई जी?
ये साढ़े नौ हज़ार का है।
साढ़े नौ हजार का है, बिक चुका है।
हाँ ये बिक चुका है।
अच्छा, देख सकते हैं दोनों तरफ जहां तक आपकी दृष्टि जाएगी देखेंगे माँ वीणावादिनी की सुंदर सुंदर प्रतिमा यहाँ ये रखा गया है। आइए जरा आगे चल के देखते हैं और पूछते हैं कौन कितने का है। इसका क्या रेट है बाबू?
वही रेट है, ये वही मूर्ति है।
सब साढ़े नौ हजार का है।
यहाँ ये वाला साढ़े नौ हज़ार का है, बड़ा वाला। ये साढ़े पाँच हज़ार का है, ये चार हज़ार का है।
देखिए सबसे ज्यादा कितने का है आपके यहाँ?
कम से कम हमारे पास पच्चीस सौ वाला है।
पच्चीस सौ वाला।
और यही साढ़े नौ हज़ार।
सबसे ज्यादा साढ़े नौ हजार। साढ़े नौ हजार से ज़्यादा से ज़्यादा मूल्य है और पच्चीस सौ सबसे कम मूल्य की प्रतिमा इनके पास है। सब बेच दिए हैं कि बाकी भी है अभी?
अभी बहुत खाली है, बीस पच्चीस मूर्ति खाली है, चालीस
क्या उम्मीद है, saraswati puja तो बड़ा नज़दीक आ गया।
हाँ होएगा, कोई एंड टाइम पे भी आता है, कोई जल्दी भी आ जाता है, बुकिंग करवा देता है, कोई एक महीने पहले भी करवा देता है।
आइए, जो प्रतिमा नहीं बिका उसको क्या करेंगे आप?
फिर रख के चले जाते हैं, अगले साल अपना काम आता है।
यहीं रख देंगे।
हाँ कहीं रूम वूम में रख के जाते हैं।
अच्छा, यह तो बड़ा अद्भुत प्रतिमा है, इसका क्या मूल्य है?
हाँ। इसका साढ़े नौ हज़ार रुपये है, बड़ी वाले।
साढ़े नौ हजार है। अच्छा, ये पेंटिंग जो करते हैं, पेंट आप राजस्थान से लाते हैं या फिर यहीं का पेंट होता है?
ये राजस्थान का पेंट है।
राजस्थान का पेंट है।
हाँ।
केवल यहाँ की मिट्टी में आप वहाँ के खुशबू और वहाँ के आबो हवा को, राजस्थानी कलाकारी को भर देते हैं और प्रतिमा लगती है कि अब माँ बोल देंगी।
हाँ। हाँ।
इतना सुंदर मूर्ति बनाता हो यार, जान डाल देते तो कितना अच्छा होता, माँ बोलने लगती।
सही बात है।
नहीं कर पाओगे उतना, नहीं होगा।
उतना कहाँ से हो जाएगा।
ये तो प्रतिमा लगता है कि अब हंस देंगी माता जी या बोल देंगी। ये कहाँ से सीखे हो कलाकारी?
ये हमारा खानदान यही करता है, करता है।
अच्छा, कई पुश्त कर चुके हैं।
बहुत कर चुके हैं भैया, बता।
अच्छा, तू कब से करते हो भाई मेरे?
मेरा कम से कम दस पंद्रह साल हो गया मैं करता हूँ।
पंद्रह साल हो गया। कहाँ तक पढ़ाई लिखाई हुई है?
पढ़ाई लिखाई नहीं हुई है भैया।
आ, कितनी आयु हो गई आपकी?
उम्र बाईस साल।
हाँ, बाईस साल की उम्र में तीन बच्चे पैदा कर दिया।
तब
वाह, बहादुर हो यार। चलो, आ, ये प्रतिमा कितना का है जो सामने अभी हम लोग देख रहे हैं?
ये बड़ा वाला वही रेट है। ये साढ़े पाँच हज़ार का है, ये छः हज़ार का है, ये चार हज़ार का है, पच्चीस सौ का भी है, सब अलग अलग रेट है, जैसा मूर्ति वैसा दाम है।
साढ़े नौ हजार। हम्म। अच्छा। हम्म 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 हम्म, हम्म।
छोटा लीजिएगा तो कम का है।
बाबा आप कहाँ से आए हैं?
जी हम थावे से आए हैं।
अच्छा, प्रतिमा खरीदना है।
जी जी।
ए, कौन इसमें अच्छा लग रहा है आपको?
इसमें सब अनमोल है।
अनमोल है, बड़ा सुंदर कलाकार।
जी बहुत बहुत।
ये क्या शुभ नाम हुआ आपका?
जी राजीव कुमार पांडे।
राजीव बाबा हैं और थावे मंदिर से आए हैं। आप देख सकते हैं। ए, सुने हैं कि यहाँ अच्छा बनता है इसलिए आ गए आप।
जी जी। वहाँ उधर लोग भी खरीदते हैं, लेकिन कुछ लोग बताए कि वहाँ बहुत सुंदर सुंदर मूर्ति बन रही है, आप वहाँ से भी जाकर ले सकते हैं, सस्ता रेट में भी दे रहे हैं।
जी जी। आप पेशे से शिक्षक भी हैं और बहुत अच्छे प्रकांड विद्वान ब्राह्मण हैं।
लोकल।
माँ सरस्वती के लिए कोई श्लोक जो है जरा सुनाइए।
या कुंदेन धुतुषार हार धवला, या शुभ्रवस्त्रवृता, या वीणावरदंडमंडितकरा, या श्वेत पद्मासना। माँ सरस्वती जो हैं सबका कल्याण करें और विद्यार्थीगण जो बड़े उत्सुक होकर के माँ का पूजा करते हैं, सबकी मनोकामना को पूर्ण करें। हम भी उसी पंक्ति में खड़े हैं, माँ का पूजा करने के लिए एक मूर्ति लेने आए हैं।
जी।
देखते हैं इनसे किस तरह का कौन सा मूर्ति मिलता है।
बाबा हैं और प्रकांड विद्वान हैं। आप इनके जब मंत्रोच्चारण को सुन रहे थे, जब अपने इनके श्रीमुख से मंत्र के उच्चारण हो रहे थे तो लग रहा था कि पूर्ण रूप से एक अलग ढंग की फीजा बन गई थी। आप देख सकते हैं यह प्रतिमा गजब। मैं निशब्द हूँ प्रशंसा करने के लिए इस कलाकार का, जिसने इस प्रतिमा को इतना सुंदर आकार दिया, इतना सुंदर स्वरूप दिया। आप देखेंगे, देखिए, देखेंगे तो देखते रह जाएंगे। तमाम पाँच पाँच हजार की प्रतिमाएं हैं, पच्चीस सौ की हैं और माँ के हाथों में वीणा है, हंस पे विराजमान है माँ, देख सकते हैं। बाबा हंस से माता का बहुत ज्यादा लगाव रहता है।
हंस माँ सरस्वती का वाहन है, बीड़ा उनका अपना वाद है, पुस्तक हमारे सनातन धर्म संस्कृति की धरोहर है, जिससे यह सबको प्रेरणा मिलता है कि हम लोग सनातन धर्म में माँ सरस्वती का उत्तम स्थान देते हैं।
जी जी। जी।
इन्हीं से वाद्य यंत्र।
माँ सरस्वती को प्रसन्न करने के लिए किस प्रकार से पूजा अर्चना करना चाहिए ताकि तमाम लोगों को विद्या बढ़िया से आ सके?
देखिए, कोई भी पूजा अपनी आस्था है, अपने अपने ढंग से कर सकते हैं, लेकिन विधान के अनुसार पंडित जी हैं या आप जो भी सामग्री इकट्ठा किए हैं किसी विद्वान ब्राह्मण से बुला करके माँ का आवाहन स्थापन पूजन करके तो सब में इनका प्रसाद।
जी। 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 जो व्यक्ति रोज अपने घर में माँ का आराधना करना चाहता हो उसके लिए सहज और सुगम कोई उपाय बताइए जो घर में प्रत्येक विद्यार्थी कर सके।
वे तो मूलतः एक माँ की अपनी प्रतिमा जो भी हो, छोटी फ़ोटो भी रख सकते हैं और रख कर के प्रतिदिन माँ का नाम, माँ का ऐंग मंत्र से, बीज मंत्र है माँ का ऐंग, उसे एक माला जाप करें, उनकी मनोकामना पूर्ण होगी।
जी। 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 देख सकते थे बाबा हैं और माँ सरस्वती की पूजा आराधना कैसे किया जाए कि माँ का आशीर्वाद आप पर बरसता रहे। देखिए यही टणवा है, टणवा के बगल में एक विद्यालय है, विद्यालय के बगल में एक बगीचा है, बगीचे में राजस्थानी कलाकार आए हुए हैं जिनके द्वारा माँ सरस्वती की आकर्षक आकर्षक भव्य भव्य प्रतिमाओं का निर्माण किया जा रहा है। saraswati puja नज़दीक है, इस बार संजोग से saraswati puja और 26 जनवरी का जो राष्ट्रीय पर्व होता है एक ही दिन पड़ा है। बेचैनी है, सब लोग दोनों आयोजनों को लेकर के बेचैन हैं, दोनों को एक साथ करना है, निपटाना है। व्यस्तता तो इस बार थोड़ी ज़्यादा है। राजस्थानी कारीगर भी लगे हुए हैं और चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी हम प्रतिमाओं को अंतिम स्वरूप दे दें और जितने लोग इस प्रतिमा को खरीदे हैं सब लोग अपने अपने यहाँ समय से लेकर के सुरक्षित रूप से चले जाएं, क्योंकि मिट्टी की प्रतिमा है, शीशा हो या हो या दिल, आखिर टूट ही जाता है। मिट्टी की प्रतिमा है, लोगों को बड़ी सावधानी से ले जानी होगी, बड़ी सतर्कता बरतनी होगी, क्योंकि इसमें कोई बांस बल्ला तो लगा नहीं है। ये मिट्टी और पीओपी के पाउडर से इसका निर्माण किया गया है। आ, यही है माँ की प्रतिमा और माँ के श्री चरणों में मैं आप सबों के लिए भी निवेदन करता हूँ कि आप सभी भी saraswati puja के दिन माँ की पूजा आराधना करें और माँ आप लोगों को धन्य धान्य से परिपूर्ण करें और विद्या से, विवेक से, ज्ञान से भी परिपूर्ण करें, वो ओत प्रोत करें और आप लोग अपने जीवन में सदा और सर्वदा सफलता प्राप्त करें। इन्हीं तमाम आग्रह और निवेदन के साथ मैं आप तमाम लोगों को नमस्कार करता हूँ।